नमस्कार दोस्तों बदबस वालत आपका हमारे चैनल में दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी जानकरी देने वाले हैं जिसके बारे में आप हमसे हमेशा पूसते थे कि प्रधान मंत्री आवासी योजना से जुड़े हुए सवाल सेवा शिकायत के लिए कहा जाए किस से मिले किस संपर करे किन अधिकारियों उसके पास जाएं तो बस इसी बारे में हम इस वीडियो में आपको जानकरी देंगे तो आप इस वीडियो का एंड तक जरूर देखे क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको आपके सारे अधिकारियों की जानकरी दूंगा कि किस तर आप इनसे direct आप पूछ सकते हैं, आप इनसे मिल सकते हैं, और सारी जानकरिया आप ले सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने Google ब्राउजर को open कर लेना है, जैसे कि मैंने किया हुआ है, आप अपने phone पर भी इसको देख सकते हैं, तो आप ये type करेंगे, तो देखें, इस तरह का page खुल जाएगा, जो कि सरकारी website का page है, यहाँ पर आपको देखें, यह उपर तीन line जो आपको दिख रही है, इस box पर आपको click करना है, जब आप इस box के उपर click करेंगे, तो इस तरह का page खुलेगा नीचे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, लेकिन यह number काम नहीं करते हैं, यह बेकार के number है, जैसे हम थोड़ा नीचे चलते हैं, जैसे आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे, तो यहाँ पर एक option आपको दिखेगा, इस योजना में जुड़े हुए अधिकारियों की detail लेने का, अब आपको यहीं पर click करना है इस option के उपर, ठीक है, जैसे आप इस option के उपर click कर देंगे, तो देखे इस तरह का एक page आएगा और यहाँ पर तीन option आपको दिए गए हैं, पहला state, दूसरा district और तीसरा block, यानि कि आप अपने state के अधिकारियों को भी देख सकते हैं, आप अपने district के अधिकारियों की contact details ले सकते हैं, या आप अपने block के अधिकारियों के भी contact details ले सकते हैं, तो चलिए हम पहले state के देख लेते हैं, तो यहाँ हम state पर click करते हैं, देखें, यहाँ पर state पर click क्या हुआ है, तो यहाँ पर आपको सारे state की list दिख जाएगी, जैसे की अंडमा निकोब, रांदर प्र तो यहाँ पर आप देखें, पहले state का नाम है, उसके बाद यहाँ के अधिकारियों का नाम है, इस state में जो भी इस योजना से जड़े हुए अधिकारी हैं, उसके बाद उन अधिकारियों के post क्या है, किस post पर वो काम कर रहे हैं, उनका email ID भी यहाँ पर आपको दिया गया ह ताकि आपको कोई परिशानी हो रही है, कोई भी इस योजना से जड़े ही, तो आप direct इने mail भी कर सकते हैं, और उसके बाद उनके आपको number भी मिल जाएंगे, ठीक है, आपको अगर किसी दूसरे के नहीं मिल रहे हैं, तो उनके आसपास वालों के जो के भी number है, आप उनसे भी उनकी मदद ले सकते हैं, तो चलिए आप हम चलते हैं district पर, माली जी आपको अपने district के अधिकारियों के number, contact detail चाहिए, तो अब आप क्या करें, अपने district को select कीजिए, यहाँ पर, हम यहाँ पर जैसे कर देते हैं, तो आपको district पर select करना है, उसके बाद यह option आएगा, तो आप यहाँ पर देखेंगे, कि यहाँ पर आपको बिहार के जितने भी district हैं, उन सब की यहाँ पर list आपको मिल जाएगी, जैसे की अररिया, और अंगाबाद, बनका, तो चलिए यहाँ पर देखें, जैसे की बेगु सराय और भागलपूर, ठीक है, तो यहाँ पर बेगु स भी मिल जाएगा यहाँ पर, जो उनका office का number होगा, ताकि आप उनसे direct call भी कर सकें, जो भी आपको अगर सवाल या परेशानी हो रही है इस योजना में, तो आप उनसे direct संपर भी कर सकते हैं, उनको call करके, ठीक है, इसी तरह से आप आपका जो भी यहाँ पर district है, आप उसके यहाँ पर हमें select करना है, सबसे पहले अपना state, तो हम अपना state select कर लेते हैं, उत्तरपरदेश, ठीक है, उसके बाद आपको select करना पड़ेगा, अपना district, जिस भी district में आप आते हैं, वो आपको यहाँ पर select करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पर select करना पड़ेगा, तो हम यहा प्रगत आने वाले जितने भी ब्लॉक हैं उनकी लिस्ट यहां पर आ जाती तो जैसे हैं आप यह लिस्ट आ चुकी है उसके बाद देखें आप देख सकते हैं यह ब्लॉक तो आप अपने जुड़े हुए जो भी आपका संबंदित ब्लॉक हो उसके आप जाईए उसके आप सामने देखेंगे तो उसके अधिकारी का नाम आपको मिलेगा उसके बाद किस पोस्ट पर वो वहाँ पर काम कर रहे हैं वो आपको मिल जाएगा उसके बाद उनकी email ID भी आप से कोई पैसे माग रहा है या जो भी कोई परिशानी है आप डारेक्ट यहाँ पर शिकायत कर सकते हैं और उनसे help ले सकते हैं तो इस तरह से आप अपने संबंदित स्टेट डिस्टिक ब्लॉक से जुड़े हुए जो भी आपके अधिकारी है उनका नंबर उनकी email ID उनक आपको अच्छे लगी तो प्ली से लाइक कीजिए अपने दोस्तों परिवार के साथ भी से शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका लाब ले सकें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए या आपकी स्क्रीम के उपर सब्सक्राइब के लाल निशान के उपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नए नए वीडियो लगातार मिलती रहें यह बिल्कुल फ्री होता है आप इससे साथ से जाधा फायदा उठा सकते हैं तो अब के लिए इतना ही धन्यवाद